करोना माहामारी कारण दुनिया पर वीच चल रहे लोकडाउन तो बाद हर एक देश दी सरकारवलो अपने अपने हसाबनाल सुरख्या उपावर्त्या होया आम जीवन नू मुर्त सुचारूब नौन्य कोशिशा की तिया जा रही हैं इसे लड़ी तहत गौंडी मुलक पाकिस्ताने भी पारत दी तरज दे अपने देश अंदर सारे तार्मिक स्थान खोले जान दे संकेत दिते हन अते इना तार्मिक स्थान वीच करतारपूर कोरिडर भी शामिल है जिसनू लाके पाकिस्तानी सरकारवलो 29 जून नू महाराजा रंजी सिंग दी बरसी मौके गुर्द्वारा शिरी करतारपूर साहिब दे कोरिडर नू मुड खोले जान दी त्यारी किती जा रही है पूरे मामले दी तस्दीक पाकिस्तान दे फॉरन अफेर्ज मिनिस्टर शाम महमूत कुरेशी वलों अपने ट्वीटर हैंडल उपर एक ओफिशिल पोस्ट शेर करके किती गई है जिस विच ओना ने साफ किता है कि पाकिस्तानी सरकार अपने नागरिकानों राहत देली देश दे सारे तार मिक स्थान खोलन जा रही है अथे इसे लड़ी तहत पारत पाकिस्तान दर्म्यान स्थित करतारपूर कॉरिडर नोवी 29 जून तक खोलन भी त्यारी किती जा रही है उनना ए भी लिख्या है कि इस मामले सबंदी पारत सरकार नोवी परपोजल पेश दिता गया है वो थे दूज्य पासे इस मामले नोवी लेके पारत सरकार नोवी तक कोई ब्यान जारी नहीं किता गया अथे फिलहाल जेकर अजेहा हुंदा है ता इस फैसले नोवी पाकिस्तानी सरकार दे इक तरफा फैसले वजोही देख्या जावेगा क्योंकि कोरिडोर दा मसला इंटरनेशनल पद्दरदा है अथे एक कोरिडोर एकल्य एक देश दी मर्जी नाल ही नहीं खोले आ जा सकता हुन वेखन वाली गल ए होवेगी की पाकिस्तानी सरकार दे इस फैसले तो बाद करतारपूर कोरिडोर नो खोले जानसबंदी पारत सरकार की रुख अक्तियार कर दी है